छत्तीसगढ़ के बस्तर में पिछले चार दशकों से नक्सली और जवानों के बीच युद्ध चल रही है और नक्सली ज़्यादा से ज़्यादा जवानों को नुकसान पहुँचाने के लिए अपने वारदातों में तरह तरह के हथियार इस्तेमाल करते हैं। यही नहीं, पिछले कुछ सालों की बात की जाए तो लगातार पुलिस और नक्सलियों के मुठभेड़ में कई जवानों की शहादत हो गई है और इसके पीछे वजह यह है कि नक्सली हमेशा गुरिल्ला युद्ध ही करते हैं। दरअसल इस गुरिल्ला युद्ध के तहत नक्सली घने जंगलों के आड़ में पुलिस के जवानों पर घात लगाकर हमला करते हैं, जिससे सुरक्षा बलों को भारी नुकसान पहुंचता है और कई जवान वीरगति को प्राप्त करते हैं। दरअसल आपको बता दूं कि नक्सलियों के हथियार में एक और घातक हथियार है जिसे हम बूबी ट्रैप कहते हैं। दरअसल ये बूबी ट्रैप ये होता है कि नक्सली घने जंगलों में जो सड़कें होती है, पगडंडी होती है, यहाँ पर लगभग चार से पाँच फीट के गड्ढे करते हैं और गड्ढा करने के बाद इनके अंदर लोहे के छड़ या फिर कहें राड या फिर बांस को नुकीला कर गाड़ दिया जाता है और जैसे ही जवान गश्ती के दौरान इस सड़क से गुजरते हैं तो इस बूबी ट्रैप में जवान का पैर आ जाता है और जवान बुरी तरह से इस बूबी ट्रैप में फंस जाते हैं। बस्तर के आईजी ने जो जानकारी दी है कि इस बूबी ट्रैप में फंसकर अब तक 45 जवान घायल हो चुके हैं। इसके अलावा 30 आम नागरिक भी बुरी तरह से घायल हो चुके हैं। इसके अलावा कई मवेशी भी इसकी चपेट में आकर उनकी मौत हो चुकी है।
संभाग में नक्सल द्वारा सुरक्षा बल को नुकसान पहुँचाने के लिए आईईडी के अलावा विगत चार पाँच वर्षों में स्पाइक्स अधिक से अधिक इस्तेमाल कर रहा है। इसमें जो ज़मीन में गड्ढा खोद कर लोहा या बाँस बल्ली का स्पाइक्स लगाते हैं, जिससे गश्त अभियान जाते समय सुरक्षा बल का जवानों को नुकसान होते हैं। विगत दो वर्ष में देखा जाए तो लगभग 40-45 के आसपास हमारा जो जवान है, स्थानीय पुलिस एवं केंद्रीय सैनिक बल के जवान का स्पाइक्स के कारण से चोट हुआ है। इसके अलावा जो आम नागरिक है या मवेशी है, उनका भी जो स्पाइक्स के कारण से कई बार नुकसान हुआ है। ये सीपीएम माओवादी संगठन के एक गैर मानवीय एवं उनके क्रूरता के चेहरे को दिखाते हैं। जो स्पाइक्स के कारण से भी अनेक निर्दोष ग्रामीण भी चपेट में आ जाते हैं और जो उस इलाके में जो मवेशी है और अन्य जानवर है उसका भी नुकसान होते हैं। इसका तौर तरीका कैसे हम न्यूट्रलाइज कर सकते हैं, उस हिसाब से सुरक्षा बल उसका कार्रवाई करते हैं। साथ साथ जो स्पाइक्स के बारे में भी हम लोग अधिक से अधिक जानकारी इकट्ठा करने के लिए उसका डेटाबेस डेवलप करते हैं, कौन कौन से इलाका में कौन कौन से रास्ता में इस टाइप का स्पाइक्स होल्स हो सकता है। जो हमारे पास जो गिरफ्तार माओवादियों के जो इंट्रोगेशन में भी ये सब जानकारी सामने आते हैं, उस हिसाब से हम लोग उसका न्यूट्रलाइज करने के लिए जो तरीके होते हैं उसके करते हैं। और बेसिक सावधानी जो होते हैं, हमारा जो फील्ड क्राफ्ट और जो उसका टैक्टिस होते हैं, उसी के हिसाब से जो बेसिक जो सावधानी बरतने के लिए सभी हमारे जवान को ब्रीफिंग की जाती है, उसी हिसाब से कार्रवाई होते हैं।
कुल मिलाकर नक्सली अब घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में, खास करके घने जंगलों में, माड़ इलाकों में इस बूबी ट्रैप का इस्तेमाल करते आ रहे हैं और इससे जवानों को नुकसान भी पहुंच रहा है। हालांकि पुलिस के जवान अब तक इसका तोड़ नहीं निकाल सके हैं, लेकिन बस्तर के आईजी का कहना है कि सतर्कता ही इस बूबी ट्रैप का तोड़ है, चूँकि अगर जवान इस रास्ते में सतर्क होकर चलेंगे तभी इस बूबी ट्रैप से बच सकते हैं। हालांकि कई बार जवानों को गश्ती के दौरान इस बूबी ट्रैप को ढूंढ निकालने में कामयाबी भी मिली है और इसी में खुलासा हुआ कि आखिर नक्सली जवानों को नुकसान पहुंचाने के लिए किस तरह से लोहे के पुराने छड़ और बांस को नुकीला कर इन गड्ढों में गाड़ते हैं और उसी में फंसकर जवानों, जवान बुरी तरह से घायल होते हैं। लेकिन बस्तर आईजी ने पूरे जवानों को सतर्क करते हुए कहा है कि कैसे भी इस बूबी ट्रैप से बचा जाए, इसके लिए जब भी वो गश्त में जाए तो सावधानी पूर्वक चले और ख़ास करके इन अंदरूनी क्षेत्रों में ऐसे सड़कों को ध्यान में रखे कि जहां पर नक्सलियों द्वारा बूबी ट्रैप लगाने की पूरी तरह से आशंका है। Ashok Naidu, ABP news, Bastar.